Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो है ये है संपूर्ण या समग्र क्रांति का सिद्धांत, जो जे पी नारायण का है, जयप्रकाश नारायण का संपूर्ण या समग्र क्रांति का सिद्धांत। समग्र क्रांति का विचार जयप्रकाश नारायण की राजनीतिक विचारधारा के विकास का अंतिम पहलू है। लंबे समय तक राजनीतिक जीवन से दूर रहने के बाद नाइनटीन सेवन के उन्नीस सौ सत्तर के दशक में वे फिर से सक्रिय राजनीतिक आंदोलन की राह पर निकल पड़े। उन्होंने महसूस किया कि भारत की स्थिति दिन प्रतिदिन खराब हो रही है। सरकार तानाशाही, भ्रष्टाचार व अवसरवादिता के रास्ते पर चल रही है। राष्ट्रीय हितों के स्थान पर दलीय हितों को महत्व दिया जा रहा है। नैतिकता का दिन प्रतिदिन पतन हो रहा है। भारतीय युवक पथभ्रष्ट हो रहे हैं। मानवीय स्वतंत्रता व अधिकारों का हनन हो रहा है। तो उन्होंने अपना संपूर्ण क्रांति का नारा दिया ताकि भारतीय समाज को चारित्रिक पतन की ओर जाने से रोका जा सके। तो उनका जो संपूर्ण क्रांति का सिद्धांत है, उनके विचारधारा के विकास का अंतिम पहलू है। उन्होंने 1970 में फिर से क्या किया, उन्होंने सक्रिय राजनीति पर सक्रिय राजनीति में भाग लिया। उन्होंने ये महसूस किया कि जो भारत की स्थिति है दिन प्रतिदिन खराब हो जा रही है, सरकार क्या कर रही है, तानाशाही हो गया, चाहे भ्रष्टाचार अवसादवादिता के रास्ते पर चल रही है। तो इसलिए उन्होंने ये संपूर्ण क्रांति का सिद्धांत दिया। उनके जो संपूर्ण क्रांति का संपूर्ण क्रांति का अर्थ है वो है संपूर्ण क्रांति का अर्थ पूर्ण भारत, पूर्ण समाज का समन्वित व संतुलित विकास। साधारण शब्दों में भारतीय समाज तथा भारत की राजनीतिक व्यवस्था के वर्तमान स्वरूप में परिवर्तन लाना संपूर्ण क्रांति है। जयप्रकाश नारायण एक ऐसे समाज का निर्माण करना चाहते थे जो अन्याय व शोषण से रहित हो, जहां भ्रष्टाचार का नामो निशान न हो। इसलिए संपूर्ण क्रांति के सामंजस्यपूर्ण व संतुलित विकास के लक्ष्य को उन्होंने जनता के सामने रखा। वे संपूर्ण भारतीय समाज के ढांचे को बदलना चाहते थे, चाहे उनका संबंध आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक व सामाजिक किसी से भी हो। इसलिए 1970 के दशक में उन्होंने बिहार व गुजरात की युवा शक्ति के आंदोलन को सही दिशा दी। उन्होंने अपना समग्र क्रांति का सिद्धांत लोकतांत्रिक क्रांति तक ही सीमित न रखकर इसे भारतीय समाज व अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों तक भी फैलाने का प्रयास किया। उन्होंने अपने भाषणों तथा जेल में लिखी गई डायरी में अपनी संपूर्ण क्रांति की अवधारणा का विकास किया। अपनी आर्थिक, सैद्धांतिक, बौद्धिक तथा नीतिक नैतिक क्रांतियों का योग ही संपूर्ण या समग्र क्रांति है। तो जो उन, उनका समग्र क्रांति का अर्थ है वो है कि पूर्ण समाज का समन्वित व संतुलित विकास। तो साधारण शब्दों में ये कहा जा सकता है कि भारतीय समाज तथा भारत की राजनीतिक व्यवस्था के वर्तमान स्वरूप में परिवर्तन लाना ही संपूर्ण क्रांति है। केवल क्या नहीं है, केवल ये केवल आर्थिक और राजनीतिक क्रांति की परिवर्तन तक ही सीमित नहीं, बल्कि सांस्कृतिक और सामाजिक परिवर्तन और भारतीय ढांचे, जो समाज के ढांचे में परिवर्तन लाने से है। संपूर्ण क्रांति की विशेषताएँ। संपूर्ण क्रांति जैविक, बौद्धिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक, सामाजिक, राजनीतिक व आर्थिक क्रांतियों का समूह है। युवा शक्ति संपूर्ण क्रांति का वास्तविक आधार है और देश का भविष्य उन्हीं पर निर्भर है। तो ये दूसरी विशेषता हो गया। तीसरी विशेषता हो गया, संपूर्ण क्रांति गाँवों से शुरू होती है। चौथा हो गया, संपूर्ण क्रांति अहिंसक, अहिंसात्मक होगी, इसे अहिंसक साधनों से प्राप्त किया जाएगा। संपूर्ण क्रांति के विचार का राजनीतिक व आर्थिक विकेंद्रीकरण पर, जो संपूर्ण क्रांति का विचार है वो राजनीतिक व आर्थिक विकेंद्रीकरण पर आधारित है। छठा हो गया, संपूर्ण क्रांति राजनीतिक क्रांति संपूर्ण क्रांति क्रांति की प्राथमिक आवश्यकता है। देन हो गया, समाजवादी समाज की स्थापना संपूर्ण क्रांति का प्रमुख ध्येय है। अंतिम हो गया, संपूर्ण क्रांति नैतिकता से घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई है। अब हो गया संपूर्ण क्रांति के उद्देश्य। जो उन्होंने संपूर्ण क्रांति का सिद्धांत दिया था उनके उद्देश्य क्या हो गए? फर्स्ट उद्देश्य है सामाजिक उद्देश्य। जयप्रकाश नारायण की संपूर्ण क्रांति का पहला तात्कालिक उद्देश्य था सामाजिक समानता को दूर दूर करना। जयप्रकाश नारायण भारतीय समाज में फैली जाति पाति हो गए, धर्म, लिंग व आर्थिक समानता से परिचित थे। उनके विचार में उन सभी सामाजिक बुराइयों का अंत करना आवश्यक था जो सामाजिक विकास के मार्ग में बाधा थी। वे समाज के पिछड़े व हरिजन वर्ग को समाज की मुख्य धारा से जोड़ना चाहते थे, इसलिए सामाजिक स्तर पर समानता स्थापित करना उनका प्रमुख ध्येय था। इसलिए उन्होंने युवा वर्ग से आह्वान किया कि वे दहेज प्रथा, जाति प्रथा, छुआछूत जैसी बुराइयों से लड़ें। तो उनका जो प्रथम उद्देश्य था संपूर्ण क्रांति का वो था सामाजिक उद्देश्य, मतलब समाज में फैली हुई जो क्या थी बुराइयां हैं, तो समाज में जो असमानता है उनको दूर करना और सम, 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 जो समानता का सिद्धांत है, समानता स्थापित करना उनका प्रमुख उद्देश्य था। दूसरा उद्देश्य था आर्थिक उद्देश्य। जयप्रकाश नारायण ने जो तत्कालीन भारतीय आर्थिक स्थिति से भली भांति परिचित थे, उस टाइम पे जो भारतीय आर्थिक स्थिति थे उससे भली भांति परिचित थे। महंगाई तेजी से बढ़ रही थी, बेरोजगारी अपने पंख फैला रही थी, मुद्रा की कीमत घट रही थी। इस विषम स्थिति से निपटने के लिए उन्होंने मुद्रास्फीति को रोकने के उपाय करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि सरकार को कृषि मजदूरों की कार्य दशाओं तथा जीवन दशाओं को सुधारने के प्रयास करने चाहिए। औद्योगिक मजदूरों के वेतन में वृद्धि की जानी चाहिए। इसके साथ साथ उन्होंने जनता से भी अपील की कि वे अपने भौतिक आवश्यकताओं को सीमित रखें। तो दूसरा उद्देश्य था उनका उद्देश्य हो गया ये आर्थिक उद्देश्य। तीसरा हो गया नैतिक मूल्यों का उत्थान। जयप्रकाश नारायण ने केवल समाज की बाह्य रचना में परिवर्तन लाना चाहते थे, बल्कि मानवीय चेतना को भी जागृत करने के लिए अधीर थे। इसलिए उन्होंने आध्यात्मिक मूल्यों की पुनर्स्थापना पर जोर दिया। उनका मानना था कि नैतिक मूल्यों का विकास किए बिना देश का विकास संभव नहीं है। इसलिए उन्होंने नैतिक क्रांति को संपूर्ण क्रांति का महत्वपूर्ण हिस्सा बनाया। देन हो गया धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना उनका संपूर्ण क्रांति का उद्देश्य था। जयप्रकाश नारायण भारत में एक ऐसे लोकतांत्रिक राज्य की स्थापना करना चाहते थे जो पूरी तरह से धर्मनिरपेक्ष हो, जिसमें न तो राज्य धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप करे और न धर्म संप्रदाय राजनीतिक मामलों में। लेकिन धर्म के कठोर रूप को छोड़कर वे उन नैतिक मूल्यों को राजनीति में बनाए रखने के पक्षधर थे जिन पर सभी धर्म सहमत हों। देन हो गया पाँच हो गया भ्रष्ट चुनाव प्रणाली का अंत। जयप्रकाश नारायण ने वर्तमान चुनाव प्रणाली को दूषित मानते थे, क्योंकि इसके अंतर्गत धन के लालच, दलीय दबाव तथा विभिन्न प्रकार के डर दिखाकर वोट प्राप्त किए जाते थे। पूरी चुनावी प्रक्रिया पर राजनीतिक दलों व उनके नेताओं का व्यक्तिगत प्रभाव छाया रहता था। ये विभिन्न अनैतिक तरीकों से तरीकों से जनता को विभिन्न वर्गों में बांटते थे और वोट बटोरते थे। चुनाव जीतने के बाद सार्वजनिक हित के नाम पर स्वार्थ सिद्धि करते हैं। ये अल्पमत में होने के बावजूद भी बहुमत पर शासन करते हैं। इसलिए भ्रष्ट चुनाव प्रणाली का अंत करना जरूरी है। इसलिए उन्होंने संपूर्ण क्रांति के द्वारा इसको नष्ट करने का ध्येय बनाया। देन हो गया मिश्रित अर्थव्यवस्था की स्थापना उनका संपूर्ण क्रांति का उद्देश्य था। एक जयप्रकाश नारायण मिश्रित अर्थव्यवस्था के पक्षधर थे। उनका ध्येय था कि समाज के प्रत्येक वर्ग को रोटी रो, रोटी रोजी रोटी मिले, प्रत्येक को रोटी कपड़ा और मकान की मूलभूत आवश्यकताएं पूरा हो। इसलिए संपूर्ण क्रांति का होना जरूरी है। संपूर्ण क्रांति ही ऐसे समाज की स्थापना कर पाएगी जिसमें उत्पादन के साधनों का समाजीकरण हो, कुटीर व लघु उद्योग धंधों को बढ़ावा मिलेगा तथा सबको समान काम के लिए समान वेतन मिलेगा। गांवों में सहकारी समितियों का निर्माण किया जाएगा और किसानों के ऋण को ऋण मुक्त किए जाएंगे। किसानों के जो ऋण हैं उनको मुक्त किया जाएगा। इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था सुधर जाएगी और ग्रामीण समाज विकास के मार्ग पर अग्रसर होगा। अब हो गया संपूर्ण क्रांति के जो साधन है उसके बारे में। फर्स्ट साधन हो गया जन समितियां। जयप्रकाश नारायण का विश्वास था कि संपूर्ण क्रांति केवल धर्म रहित, वर्ग रहित व दल रहित नवयुवकों व संगठनों द्वारा लाई जा सकती हैं। इसलिए उन्होंने जन समितियों के गठन पर बल दिया। ये जन समितियां राष्ट्रव्यापी होंगे। उन्होंने विचार प्रकट किया कि यदि प्रत्येक नवयुवक या नवयुवती अपने आप को जन समिति को अर्पित कर, कर करे तो लाखों जन समितियां बन जाएंगी। इस प्रकार जन इस प्रकार गठित समितियां लोकतांत्रिक साधनों का प्रयोग करेंगे। ये समितियां जनसाधारण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। तो जन समितियां पर उनका साधन था जो संपूर्ण क्रांति का फर्स्ट हो गया जन समिति। ये जन समितियां ऐसी होने चाहिए कि जो धर्म रहित, वर्ग रहित और दल रहित नवयुवकों एवं संगठनों द्वारा लाई जा सकती हैं।
इसलिए उन्होंने जन समितियों के गठन पर बल दिया। ये जन समितियाँ राष्ट्रव्यापी होंगे। उनका विचार, ये विचार प्रकट किया कि यदि प्रत्येक नवयुवक या नवयुवती क्या अपने आप को जन समितियों को अर्पित करे तो लाखों जन समितियाँ बन जाएँगी। इस प्रकार गठित जो जन समितियाँ हैं वो लोकतांत्रिक साधनों का प्रयोग करेंगे, जिससे जनसाधारण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाएगी। दूसरा हो गया प्रशासनीय विकेंद्रीकरण। जयप्रकाश नारायण नौकरशाही के दुष्परिणाम से क्या थे, दुष्परिणाम को भली भांति समझते थे। नौकरों ने मालिकों की भूमिका अदा करनी प्रारंभ कर दी है। जनता के सेवक स्वामी बन बैठे, इसलिए उन्होंने प्रशासन का विकेंद्रीकरण करने का सुझाव दिया ताकि नौकरशाही के दोषों को समाप्त किया जा सके। तो उनका प्रशासनीय विकेंद्रीकरण पर ज़ोर था। उनका ये, उन भी ये मानते थे कि नौकरशाही के दुष्प्रभाव से वो क्या थे, भली भांति परिचित थे। उनका ये मानना था कि जो नौकर है, मतलब जो प्रशासन में है, वो तो जनता के नौकर हैं, वो क्या मालिक बन बैठे हैं। इसलिए उन्होंने प्रशासन के विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया ताकि नौकरशाही के दोषों को समाप्त किया जा सके। जनमत तैयार करना। जयप्रकाश नारायण का मानना था कि जनता जनार्दन होती है। यदि उचित प्रकार की शिक्षा देकर लोगों को भ्रष्ट व अन्यायी शासन के विरुद्ध एकजुट कर दिया जाए तो संपूर्ण क्रांति के लक्ष्य को प्राप्त किए जाने में आसानी होगी। इसलिए उन्होंने जनता या जन जागरण को एक महत्वपूर्ण साधन माना है। अब हो गया प्रत्यक्ष कार्रवाई के साधन। जयप्रकाश ने को प्रत्यक्ष कार्रवाई के साधनों को अपनाए जाने में कोई संकोच नहीं था। उनका कहना था कि नागरिक अवज्ञा, शांतिपूर्ण प्रतिरोध व असहयोग, बंद, घेराव, हड़ताल आदि समग्र क्रांति के साधन हो सकते हैं। इनका प्रयोग शांतिपूर्ण साधनों में असफल होने पर भी ही क्या, इनका प्रयोग क्या शांतिपूर्ण साधनों के असफल होने पर ही किया जाना चाहिए। उन्होंने भ्रष्ट राजनीतिकों का घेराव करने का आह्वान दिया। वे स्वयं भी लाखों जन आंदोलनों के साथ दिल्ली में संसद का घेराव करने गए। अब हो गया संपूर्ण क्रांति का व्यवहारिक पहलू है। संपूर्ण क्रांति का व्यवहारिक पहलू। जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति के को व्यवहारिक रूप देने के लिए जन समितियों का गठन किया। चुनाव में जनसंघर्ष समितियों के उम्मीदवार खड़े किए। नव निर्वाचित प्रतिनिधियों पर निगरानी रखने का कार्यक्रम बनाया और उनकी गलती पकड़े जाने पर उन्हें त्यागपत्र देने के लिए मजबूर किया। उन्होंने तत्कालीन जो प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी की अन्यायी नीतियों के खिलाफ व्यापक आंदोलन चलाए। उन्होंने गुजरात व बिहार में भ्रष्ट विधानसभाओं का घेराव करने के लिए युवा शक्ति को संगठित किया। जून 1975 में उन्होंने इंदिरा गांधी पर दबाव डालने के लिए जन आंदोलन को संगठित किया। इस दौरान इंदिरा गांधी ने आपातकाल की घोषणा करके उन्हें व उनके सहयोगियों को गिरफ्तार कर लिया। कुछ समय बाद जेल से छूटने के छूटने पर बीमारी के कारण उनकी मृत्यु के साथ ही संपूर्ण क्रांति कार्यक्रम भी समाप्त हो गया। संपूर्ण क्रांति का व्यवहारिक पहलू। अब हो गया संपूर्ण क्रांति का मूल्यांकन।
यद्यपि जयप्रकाश नारायण का संपूर्ण क्रांति का विचार तत्कालीन भारतीय सामाजिक व राजनीतिक दशा सुधारने के लिए महत्वपूर्ण कार्यक्रम था, लेकिन उसकी अनेक आधारों पर आलोचना भी हुई। आलोचकों का कहना है कि संपूर्ण क्रांति की अवधारणा स्वविरोधाभासों स्वविरोधाभासों का भंडार है। एक तरफ़ तो वे अहिंसात्मक साधनों का प्रयोग पर बल देते हैं, जबकि दूसरी तरफ़ वो क्या करते हैं कि प्रत्यक्ष कार्रवाई का भी समर्थन करते हैं। इससे इससे क्या होगा कि इससे अराजकता फैलने का खतरा पैदा होता है। लोकतंत्र में पहले जिन प्रतिनिधियों को निर्वाचित किया जाता है, उन्हें त्यागपत्र देने के लिए मजबूर करना पूर्णतः असंवैधानिक है। इसी तरह भारत में जो भी कुछ भी घट रहा है, वह संपूर्ण क्रांति से बिल्कुल अलग है। आज राजनीतिक दलों की भूमिका बढ़ रही है, आर्थिक शक्ति का विकेंद्रीकरण, शक्ति का केंद्रीकरण हो रहा है। राजनीति का नैतिकता से कोई संबंध नहीं है, इसलिए वर्तमान समय में संपूर्ण क्रांति का विचार अप्रासंगिक हो, हो गया है। लेकिन इसके बावजूद भी यह कहना, यह बात स्वीकार करनी पड़ेगी कि जयप्रकाश की संपूर्ण क्रांति की अवधारणा तत्कालीन भारतीय समाज की दशा सुधारने के लिए चलाया गया एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति के लक्ष्यों का वर्णन किया था। आज भी इसे प्राप्त करने की आवश्यकता है। जो उनका जो संपूर्ण क्रांति का अवधारणा है, उस जो संपूर्ण क्रांति के जो लक्ष्य हैं उसको प्राप्त करना आज भी आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, ये हो गया संपूर्ण क्रांति का या संपूर्ण या समग्र क्रांति का सिद्धांत, उसके अर्थ, उसकी विशेषताएँ, उसके जो लक्ष्य हैं, उसको जो संपूर्ण क्रांति के जो साधन है उसके बारे में गया video. Thanks for watching this video. If you like this video please subscribe my channel and like, share and comment on this video.